सो गाइज फाइनली आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे password_hash functions के बारे में, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये क्या करता है, ये सिंपली आपका नॉर्मल पासवर्ड होता है उसको कन्वर्ट करता है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के अंदर। आप लोग अपना पासवर्ड, नॉर्मल पासवर्ड को अगर स्ट्रॉन्ग बनाना तो आप लोग सिंपली यूज़ करोगे password_hash का। अब देखो बात कुछ ऐसी है कि यहाँ पे हम लोग password_hash का यूज़ कर सकते हैं, इससे भी हम एम डी फाइव का यूज़ कर सकते थे, हम लोग S H A one, S H A two, जो काफ़ी सारे इसके अंदर पहले से फंक्शन प्री डिफाइंड है उसको हम लोग यूज़ में ले सकते हैं और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट करवा सकते हैं। लेकिन गाइस सबसे बेस्ट है, सबसे सिक्योर चीज़ है यहाँ पे password_hash। आप लोग दूसरी चीज़ पे जाओ मत, आप लोग सिंपली password_hash का यूज़ करो। मैं क्यों यूज़ करूँ, सिंपली बात कुछ ऐसी है कि मान लो कि आप लोगों ने सिंपली एक वेबसाइट बनाई, उस वेबसाइट के अंदर आपका एक साइन अप फॉर्म रहेगा, एक लॉगिन का फॉर्म रहेगा, यूज़र की आपको डिटेल्स लेनी है साइन अप फॉर्म के अंदर, उसका पासवर्ड पूछना है। अब जब भी आप लोग यूज़र से पासवर्ड पूछोगे कि भैया आप लोग अपना पासवर्ड डालें, तो वहाँ पर यूज़र अपना एक नॉर्मल सा पासवर्ड डालेगा और आप लोग का जिम्मेदारी है कि उसको पासवर्ड को सिक्योर करना, उसको इनक्रिप्ट करके इनक्रिप्ट फॉर्मेट के अंदर डेटाबेस के अंदर स्टोर करना। अगर आपका जो यूज़र सिंपली नॉर्मल पासवर्ड डाला और आप लोगों ने ऐसा का ऐसा सिंपली डेटाबेस के अंदर स्टोर करवा दिया, तो वहाँ पे सिंपली गड़बड़ी हो जाती है। वहाँ पर भी गड़बड़ी ये सिंपली ये हो जाती है कि आपका जो पासवर्ड, आपका जो भी अकाउंट है वो कम्प्लीटली हैक हो सकता है जल्द ही, क्योंकि हैकर्स आज के टाइम में काफ़ी हैं गाइस, ठीक है। आपका जो अकाउंट होगा वो डेफिनेटली हैक हो सकता है अगर आप लोग नॉर्मल पासवर्ड डालोगे या फिर आप लोग नॉर्मल पासवर्ड स्टोर करवाओगे PHP के डाटा, डेटाबेस के अंदर आप लोग किसी में भी, तो आपका डेफिनेटली यहाँ पे अकाउंट है वो हैक हो सकता है। इसलिए हम लोग सिंपली यूज़ करते हैं यहाँ पे आके password_hash function का, जो हमारे नॉर्मल पासवर्ड को कन्वर्ट करता है एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के अंदर। ये जो डॉक्यूमेंटेशन है मैंने सिंपली ज़्यादा वेस्ट करूँगा नहीं, मैं वीडियो की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आप लोग को सिंपली डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर मैं दे दूंगा, आप लोग इसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें एक चीज़ देखने लायक है वो सिंपली आपको बताता हूँ। ये जो password_hash function होता है इसके अंदर हम सिंपली यूज़ करेंगे पासवर्ड बिक्रिप्ट का। ये जो सिंपली एक क्रिप्ट ब्लोफिश एल्गोरिथम होती है इसका हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और सिंपली ये क्रिप्ट ब्लोफिश एल्गोरिथम करेगी क्या, पासवर्ड को इनक्रिप्ट कर देगी एक अलग कोड के अंदर। तो मैं आपको बताऊंगा यार सिंपली इसमें 60 कैरेक्टर्स होंगे, आप लोग इसको पढ़ ले, पढ़ लेना एक बार, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो डॉक्यूमेंटेशन आपको लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर, ज़रूर देख लेना। बिना टाइम वेस्ट किए मैं करता हूँ यहाँ पे विजुअल स्टूडियो कोड ओपन करता हूँ, मैं यहाँ पे आके क्लीन करता हूँ सब कुछ, ऑब्वियसली क्लीन ही है। और मैं सिंपली यहाँ पे करूँगा क्या, यहाँ पे आके सिंपली एक सबसे पहले मैं फाइल क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा simply type null greater than, और ऑब्वियसली यार मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा type null greater than, file का नाम क्या है, कुछ भी लिख सकते हो। मैं सिंपली यहाँ पे लिख सकता हूँ पास hash dot P H P इस तरीके से, और मैं इंटर मारूंगा तो यहाँ पे आप लोग देखिएगा एक simply pass hash dot P H P नाम से सिंपली एक फ़ाइल आ चुकी है। इस फाइल को मैं सिंपली अभी ओपन कर सकता हूँ। सी एल एस करता हूँ, मैं सिंपली इसको एग्जिट भी कर लेता हूँ, इंटर मारता हूँ, ये सिंपली एग्जिट हो जाएगा। सो गाइज मेरा सिंपली जो टर्मिनल है वो प्रॉपरली यहाँ पे एग्जिट हो चुका है। अब हम लोग करेंगे क्या, थोड़ा जूम करता हूँ मैं यहाँ पे, आप लोग सिंपली देखिएगा। सिंपली मैं PHP को ओपन करता हूँ, PHP को क्लोज करता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, क्या यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ, मेरा सिंपली एक नॉर्मल सा पासवर्ड, मेरा एक सिंपली पासवर्ड है और उसका नाम है सिंपली अंकित। सिंपली ये मान लो कि मैं एक फॉर्म फिल कर रहा हूँ और पासवर्ड वाली फील्ड के अंदर मैं सिंपली ये डाल रहा हूँ अंकित, मैं सिंपली इस पासवर्ड वाली फील्ड के अंदर डाल रहा हूँ, ठीक है, अच्छी बात है। अगर मैं एको करूं सिंपली, ठीक है, किसको, डॉलर पासवर्ड को, तो इसमें कोई भी सरप्राइज चीज़ नहीं होगी कि मुझे यहाँ पे अंकित ना दिखे। मैं सिंपली इसको सेव करूँगा और मैं इसको कॉपी पाथ करूँगा यहाँ पे आके, और आप लोग मेक श्योर करें कि आपका जो xampp है उसके अंदर जो अपाचे मॉडल है वो स्टार्ट हो, क्योंकि यार हमको सिंपली PHP की फाइल को रन कर रहे हैं तो ऑब्वियसली ये चीज़ हमको लगने वाली है। एक नई टैब ओपन करते हैं यहाँ पे आके सिंपली, ठीक है। यहाँ पे आके मैं इस चीज़ को पेस्ट कर दिया, मैंने एस टी डॉक्स को रिमूव करना है और मुझे यहाँ पे इससे रिप्लेस करना है लोकल होस्ट, इंटर मारूंगा मैं। सो गाइज आप देख सकते हो मुझे यहाँ पे सिंपली अंकित मिल रहा है, आप लोग देख सकते हो यार मुझे यहाँ पे सिंपली अंकित मिल रहा है, जो कि यार हम लोगों ने PHP के अंदर इतने, इतने आगे हम लोग आ चुके हैं, तो ऑब्वियसली यार ये चीज़ तो बहुत ही कॉमन थी कि बेसिकली हम लोगों ने एक variable डिफाइन किया, उसके अंदर एक वैल्यू डिफाइन की, इससे ज़्यादा हम लोगों ने कुछ किया नहीं है। तो अब देखो बात कुछ ऐसी है, अगर मैं सिंपली ऐसा करूँ, ये जो मेरा पासवर्ड है इसको मुझे स्ट्रॉन्ग बनाना है, मेरा पासवर्ड है सिंपली अंकित, इसको मुझे स्ट्रॉन्ग बनाना है, तो मैं सिंपली एक variable डालता हूँ। पहले मैं सिंपली डायरेक्टली एक function लिखता हूँ पासवर्ड हैश। सिंपली ये जो पासवर्ड हैश होता है इसके अंदर सिंपली आप लोग दो आर्गूमेंट डालेंगे। सबसे पहले आप लोग डालेंगे पासवर्ड, आपका पासवर्ड क्या है, आपका जो पासवर्ड क्या है वो आप डालो। तो पासवर्ड तो मैंने सिंपली एक variable के अंदर स्टोर करवा दिया और मैंने सिंपली इस variable को यहाँ पे पास कर दिया, तो मेरा पासवर्ड मैंने डाल दिया। सेकंड होगा सिंपली कौन सी आप लोग इन एल्गोरिथम का यूज़ करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे सिंपली पासवर्ड बीक्रिप्ट एल्गोरिथम का यूज़ करना चाहता हूँ। आपको कैपिटल के अंदर लिखना है पासवर्ड बीक्रिप्ट और आप लोग के सामने ये कंप्लीट हो जाएगा। ये आपका सिंपली एक function है, बस इतना ही यूज़ करना है। जब भी हम लोग आगे प्रोजेक्ट पे एक वेबसाइट बनाएंगे उसमें हम लोग साइन अप वाला लॉगिन वाला फॉर्म क्रिएट करेंगे तो हम लोग डेफिनेटली यूज़ करेंगे पासवर्ड। सिंपली क्या रिटर्न करेगा ये, ये सिंपली हम हमारा ये जो पासवर्ड है ये सिंपली हो चुका है यहाँ पे इनक्रिप्ट। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे सिंपली इसको दिखाता हूँ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड नाम से सिंपली इस variable के अंदर मैं इस चीज़ को स्टोर कर देता हूँ और मैं सिंपली इसको इस नीचे जाके एको करता हूँ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को। और अब अगर मैं सिंपली आपको दिखाऊँ इसको रिफ्रेश करके यहाँ पे, तो आप लोग देखिएगा। सो गाइज आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आके इस तरीके से मेरे पास ये मुझे चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। ये मुझे सिंपली एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट करके दे रहा है। तो अब आप बताओ मुझे इसको कितना टाइम लगेगा इसको हैकर को हैक करने के लिए। बेसिकली क्या है कि ये जो अंकित था उसको हम लोगों ने करवाया क्या, हम लोगों ने सिंपली इस टेक्नोलॉजी के अंदर। बेसिकली इस कोड के अंदर हम लोगों ने इसको कन्वर्ट कर दिया इसको, तो डेफिनेटली कोई हैक नहीं कर सकता। जो वेबसाइट का जो ओनर है, ठीक है, उसको भी ये पता नहीं चलेगा कि यार उसका पासवर्ड क्या है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि उसको कॉपी करके वहाँ पे डाल देगा और वो सिंपली आपका लॉगिन कर जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। उसको अगर रियल पासवर्ड पता है तभी वो लॉगिन करेगा। तो आप लोगों का सिंपली एक क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि ये जो पासवर्ड है, अगर हम लोग सिंपली डेटाबेस के अंदर तो ये स्टोर कर रहे हैं ऐसा करके, ठीक है, लेकिन जो पासवर्ड हमारा होगा, हम लोग लॉगिन के टाइम पे कौन सा पासवर्ड डालेंगे, क्या वो किस तरीके से मैच करवाएंगे, वो भी आपको डेफिनेटली आनी चाहिए चीज़ें। तो वहाँ पे हम लोग सिंपली करेंगे क्या, बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को कुछ करना ही नहीं है। सिंपली मैं एक को करता हूँ, यहाँ पे एक बी आर टैग डाल देता हूँ सबसे पहले, तो चीज़ें मुझे नीचे दिखाई देंगी इससे, ठीक है। अब देखो बात कुछ ऐसी है गाइज, मैं यहाँ पे सिंपली अगर मुझे वेरिफिकेशन करना है तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सिंपली पासवर्ड वेरीफाई, और इस पासवर्ड वेरीफाई के अंदर सबसे पहले तो आपका जो नॉर्मल पासवर्ड था, जो हमारा नॉर्मल पासवर्ड था ये था, उसको मुझे डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे सिंपली पासवर्ड डाल दूंगा, डॉलर पासवर्ड इस तरीके से, और इसी के साथ साथ मैं जो मेरा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड था वो भी डालूंगा, कोमा दे के मैं यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डाल दूंगा, ठीक है। और इसको मैं सिंपली एक सेपरेटली वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेता हूँ ताकि मुझे आ, ये जो भी डेटा था इसका मुझे एक वैल्यू मिले, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली लिख देता हूँ क्या, यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ पासवर्ड डॉलर वेर और इक्वल टू मतलब वेरीफाई, और मैं यहाँ पे सिंपली if के अंदर डाल सकता हूँ अगर ये जो मेरा पासवर्ड वेर है, सिंपली मैं इस तरीके से लिखूँगा डॉलर पासवर्ड वेर है, पासवर्ड अंडरस्कोर वेर है सिंपली, ठीक है। अगर ये नहीं होता है तो आप लोग यहाँ पे सिंपली देख सकते हो, थोड़ा जूम करता हूँ, यहाँ पे आप लोग चीज़ों को देख सकते हो, मैंने यहाँ पे नोट ऑपरेटर लगाया, मतलब ये चीज़ नहीं होती है, तब हम लोग करेंगे क्या, अगर ये सक्सेसफुल नहीं होता तो मैं सिंपली एको कर दूंगा कि यार आप लोग सिंपली बताएं कि पासवर्ड इनकरेक्ट, सिंपली आप लोग इस तरीके से देख सकते हो पासवर्ड आर नॉट मैच, तो password are not match, M A T C H लिख सकते हैं। ऑलराइट, अगर ये चीज़ होती है, अगर ये चीज़ होती है तब हम लोग सिंपली अगेन एक को लिख देंगे कि पासवर्ड आर मैच, सिंपली आप लोग कुछ लिख सकते हो पासवर्ड आर मैच, इस तरीके से आपका जो पासवर्ड है वो सिंपली परफेक्टली हो चुका है। और आप लोग यहाँ पे ये चीज़ भी देख सकते हो कि लॉगिन सक्सेसफुली हो चुके हो। एक सिंपली डेमो के लिए मैं आप लोगों को ये चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। सेव करता हूँ मैं इसको और मैं यहाँ पे आके इस चीज़ को रिफ्रेश करता हूँ तो आप लोग देखिएगा। सो गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मुझे पासवर्ड और मैच दिखाई दे रहा है। इसमें कोई भी दो राय वाली बात नहीं है कि मुझे ये चीज़ ना यहाँ पे ना दिखाई दे, क्योंकि हम लोग पासवर्ड वेरीफाई वेरीफाई function इसका यूज़ करके हम लोग इसको फिर से मैच करवा सकते हैं कि जो मेरा नॉर्मल पासवर्ड था और जो मैंने इनक्रिप्ट किया है पासवर्ड को, वो मुझे दोनों वेरीफाई करवाने के दोनों सेम है। अगर सेम है, अगर दोनों मैच होते हैं तो आप लोग सिंपली लॉगिन सक्सेसफुली हो, अगर नहीं है तो आप लोगों का जो पासवर्ड है वो यहाँ पे मैच नहीं हुआ है। इस तरीके से हम लोग कंडीशन यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। जब हम लोग simply sign up and login वाला फॉर्म क्रिएट करेंगे, और उसके अंदर ही बैक एंड हम लोग लिखेंगे, तब हम लोग और अच्छे से इस चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे कि ये चीज़ किस तरीके से काम करती है। जब हम लोग रियल डेटाबेस के अंदर इस चीज़ को स्टोर करवाएंगे तब आपको काफ़ी मज़ा आएगा यार, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिलेंगी। सो गाइज होप कि आपको थोड़ा तो हिंट मिला है इसके अंदर कि ये चीज़ किस तरीके से काम करती है। सो गाइज इस वीडियो के लिए इतना ही, यहाँ पे इस वीडियो को यहाँ पे करते हैं समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye. और इस कोड आपको सिंपली प्रैक्टिस के लिए आपको डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर मिल जाएगा। So guys bye bye.